छब्बीस दस दो हज़ार चौबीस class eleventh Sanskrit weekly test हुआ था, उसका ऑफिशियल Answer Key जारी कर दिया गया है, जो आपको इस वीडियो के माध्यम से बता रहा हूँ। चैनल पर पहली बार हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि जैक और परीक्षा से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों की जानकारी आपको इस चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी। तो चलिए हम लोग आज कुछ नया सीखते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आ, आपका आया था, ईसा कुत्रास्ति इति पाठा कस्मात् ग्रंथान संकलिता, मतलब ईसा किस ग्रंथ में संकलित है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा गीतांजलया। दूसरा क्वेश्चन है, नोबल पुरस्कार प्राप्त कवि का, तो यहाँ आपका सही आंसर हो जाएगा नोबल पुरस्कार प्राप्त कवि कौन है, तो रविंद्रनाथ टैगोर। दूसरा का ग हो जाएगा बच्चों। गीतांजलि ग्रंथस्य रचनाकारा का, मतलब गीतांजलि के रचनाकार कौन है, तो रविंद्रनाथ टैगोर ही है, और इसी पर इनको नोबेल पुरस्कार मिला था। अगला क्वेश्चन है, कथ्यामणि पाठा कुत्र संकलिता, तो ये आपका हो जाएगा रूप रुद्र्यात। फिर है पित्रा शब्द रूपेण का विभक्ति अस्ति, तो पिता में आपका तृतीय विभक्ति है, तो पांचवा का क हो जाएगा। छठा है हित्वा पदे का प्रत्यया, तो हित्वा में कौन प्रत्यय लगा है, तो यहाँ हो जाएगा कत्वा प्रत्यय लगा हुआ है। सातवां है भवानी दत्ता कस्मिन पदे आसीत, तो यहाँ आपका हो जाएगा अधिवक्ता पदे। फिर है रूप अस्द्रियम रचनाकारा का, तो इसका सही आंसर हो जाएगा अभिराज राजेंद्र मिश्र। नौवा है श्री श्रीमद् गीताया उपदेशम का अक्षत, तो इसका हो जाएगा कृष्ण, श्री कृष्ण भी लिखा रह सकता है, कृष्ण लिखा हुआ था। दसवां है सतमाहो रजस्तम इति पाठा कस्मात् ग्रंथा संकलिता, तो इसका होता है श्रीमद् भागवत गीताया। अब आपका ग्यारह नंबर सब्जेक्टिव क्वेश्चन है कि लैंगिक क्या करता है, लंड लैंगिकम किम करोति, तो इसका सही आंसर हो जाएगा कठोर भूमि को जोड़ता है। लंगलिंकम कठिना भूमि कर्षयति, मतलब ये कठिन कठिन भूमि को जोड़ता है। फिर है क्री धातु ल लकारे प्रथमा पुरुषस्य त्रान्याम वचनाम रूपम लिखता, तो इसमें हम लोग किस रूप में लिख सकते हैं, तो लिख सकते हैं करोति कृत्वा कुर्वन्ति, करोति कृत्वा कुर्वन्ति, इस तरह हम लोग क्री धातु को ल लकार के प्रथम पुरुष में लिख सकते हैं। तेरह नंबर है आपका सात्विक पसंदीय भोजन क्या है? तो इसका आपका हो जाएगा सात्विक प्रिया आहारा कीदृशा भवति, तो हो जाएगा आयु सत्वा बाल रोग सुख प्रिय वर्धना, मतलब आयु सत्य स्वास्थ्य सुखम प्रियवर्धना हो जाएगा। चौदह नंबर है पठ धातो लिट लकारे प्रथम पुरुषस्य त्रान्या वचनिताम रूपम लिखति, मतलब पठ धातु का लिट लकार प्रथम पुरुष आपको लिखना है, तो हो जाएगा पठ्यसति पठ्यसता पठ्यसंती। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है त्रिविधा भवति श्रद्धा देहिनाम स स्वभावजा सात्विकी राजसी चैव तामसी चैती ताम त्रिणु, मतलब देहधारी पर विश्वास तीन प्रकार का होता है जो स्वाभाविक है। फिर है वह सुनो जो सात्विक राजसी और तामसी है, तो यहाँ पर इसका लिखा हुआ है, तो यहाँ पर आपको उचित भरना है शब्द। तो यहाँ पहला हो जाएगा देहिनाम मतलब शरीर का, सा मतलब वा, दूसरा के बाद है स्वभावजा, इसका मतलब हो जाएगा प्राकृतिक आस्था, श्रद्धा हो गया आपका आस्था। तृतीय में है सात्विक, मतलब सात्विक मतलब साफ सुथरा शुद्ध। चौथा में है आपका राजसी, च मतलब हो जाएगा और। पांचवा नंबर में है आपका तामसी, त्रिगुणात्मक है अतः उसकी बात सुनो, मतलब यहाँ से आपको खोज खोज के ये खाली जगह में भरना था जो मैंने भर दिया है, आप लोग देख सकते हैं। सोलह नंबर कहता है कोष्ठ में दिए गए शब्दों से उचित शब्द चुने और रिक्त स्थान को भरे। तो यहाँ है भावनाम पक्य वाटिका कादनी खादितुम इच्छति, तो यहाँ पर आपका इच्छति होगा, एक आप एक ही है जो। फिर आपका ख नंबर में क्या भरा जाएगा, तो यहाँ पर भरा जाएगा अस्माभि न श्रुतम। फिर है यहाँ प्रत्येत भरा जाएगा, यहाँ दक्ष्यामी भरा जाएगा और यहाँ पर अनितवान भरा जाएगा। तो बच्चों ये थे आपके Weekly Test में आए प्रश्नों के उत्तर संस्कृत विषय का क्लास इलेवेंथ। आशा करते हैं वीडियो उपयोगी होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो साथ। जय हिंद, जय भारत।